Bismillahirrahmanirrahim. In the name of Allah Almighty who created a man with clot of blood. Assalamu alaikum students. Hope you all are fine and good. प्यारे बच्चों, आज हम जमात शशम की इस्लामियत पढ़ने जा रहे हैं और उसका उन्वान है हकूक़ुल इबाद। ठीक है, उसका सफ़ा नंबर है सिक्सटी वन टू सिक्सटी सिक्स। ठीक है, आज हम डे है हमारे पास ट्यूसडे और डेट है ट्वेंटी सेकेंड दिसंबर। ठीक है प्यारे बच्चों, सबसे पहले मैं आपको हकूक़ुल इबाद का मफ़हूम बताऊंगी। ठीक है, हकूक़ुल इबाद का सबसे पहले तो मतलब ये होता है हकूक़ुल इबाद यानी बंदों के हकूक़। ठीक है, एक होता है हकूक़ उल्लाह। हकूक़ उल्लाह जो होता है वो अल्लाह ताला के हकूक़ होते हैं। ठीक है, और हकूक़ुल इबाद जो है वो बंदों के हकूक़ हो गए। तो सबसे पहले मैं आपको हकूक़ुल इबाद का मफ़हूम बताऊंगी। रोज़मर्रा ज़िंदगी में हमारा सबसे करीबी ताल्लुक़ वालदैन, बीवी बच्चों, बहन भाइयों, पड़ोसियों, असातिज़ा और दोस्तों से होता है। प्यारे बच्चों, आप सब जानते हैं कि बिल्कुल ये राइट है, बिल्कुल ऐसे ही होता है हमारे साथ। हमारा सबसे करीबी ताल्लुक़ वालदैन से है, बीवी बच्चों, बहन भाइयों, पड़ोसियों, असातिज़ा और दोस्तों से ही होता है। ठीक है, ये सब लोग हमारे अच्छे रवैये के हकदार हैं। सब इंसानों से अच्छे सलूक और हमदर्दी के रवैये की बेहद अहमियत है कि मतलब सब इंसानों के साथ बहुत अच्छा सलूक किया जाए, उनके साथ हमदर्दी वाला रवैया रखा जाए। ठीक है, अल्लाह ताला की तरफ से सब के हकूक़ मुकर्रर हैं, मतलब कि अल्लाह ताला ने सब के हकूक़ मुकर्रर कर दिए हैं, जिन्हें हकूक़ुल इबाद यानी बंदों के हकूक़ कहा जाता है। जैसा कि मैंने आपको ऊपर टॉपिक का मीनिंग बताया था, तो ये वही बात है, यानी कि हकूक़ुल इबाद बंदों के हकूक़। इन हकूक़ की अदायगी हम सब पर फ़र्ज़ है। एक दूसरे के हकूक़ बजा तौर पर अदा करने से ही अच्छा मुआशरा बनता है। ठीक है, नेक्स्ट है हमारे पास हकूक़ुल इबाद जो हम पढ़ रहे थे उसका नेक्स्ट पैराग्राफ है हमारे पास। इंसान पर अल्लाह ताला ने दो तरह की ज़िम्मेदारियाँ आयद की हैं, यानी कि दो तरह की ज़िम्मेदारियाँ डाली हैं जिनका अदा करना बेहद ज़रूरी है। प्यारे बच्चों, नंबर एक पे है अव्वल इबादत इलाही, बंदगी और शुक्रगुजारी, यानी कि अल्लाह ताला की इबादत करें, उसकी शुक्रगुजारी करें, उसकी पैरवी करें, उसके अहकामात की, उसकी बंदगी करें। ठीक है, दोम इंसानों की खिदमत और हमदर्दी करें। तो पहले फ़राइज़ को हकूक़ुल्लाह यानी अल्लाह के हकूक़ और दूसरे को हकूक़ुल इबाद यानी बंदों के हकूक़ कहते हैं। हकूक़ुल इबाद में करीबी ताल्लुक़ दार जो हैं यानी वालदैन, औलाद, असातिज़ा और पड़ोसी वगैरह भी शामिल हैं, क्योंकि आम ज़िंदगी में पहला ताल्लुक़ जो है हमारा उन्हीं से ही वाबस्ता होता है, उन्हीं के साथ ही जुड़ा होता है। ठीक है, इसलिए इनके हकूक़ का बयान इस बाब में शामिल किया गया है, जो कि हम मैं आपको बताती हूँ। ठीक है।
सबसे पहले है हमारे पास वालदैन के हकूक़। इस तरह डे बाय डे हम प्यारे बच्चों पढ़ते जाएंगे, नेक्स्ट जितने भी और हकूक़ होंगे, ठीक है। सबसे पहला हमारा पॉइंट है वालदैन के हकूक़। इंसानों के जो करीबी ताल्लुकात में सबसे अहम और करीबी ताल्लुक़ है वो वालदैन और औलाद का रिश्ते का होता है, ठीक है। वालदैन और औलाद का है। वालदैन अपनी तमाम तर तवानाइयाँ और सलाहियतें औलाद की परवरिश, तरक्की, खुशहाली और अच्छी तरबियत के लिए सिर्फ़ करते हैं। प्यारे बच्चों, आप सब भी जानते हैं कि हमारे पेरेंट्स भी हमारे साथ इस तरह ही करते हैं। अपनी तमाम तर तवानाइयाँ, अपनी तमाम कमाई, सब कुछ, अपनी हर सलाहियत जो उन उनके अंदर है वो मतलब कि औलाद की परवरिश के लिए वो इस्तेमाल करते हैं, तो उनकी तरक्की के लिए, उनकी अच्छी तरबियत के लिए कोशां रहते हैं, ठीक है। औलाद के आराम के लिए दिन रात मुशक्क़त करते हैं, उनकी देखभाल और तरक्की के लिए कोई कसर उठा नहीं रखते। इसलिए वो इस बात के मुस्तहिक हैं कि उनसे भी वैसा ही अच्छा सलूक किया जाए जैसा कि उन्होंने अपनी औलाद को पालने में उस वक़्त किया था जब वो छोटे थे, ठीक है। प्यारे बच्चों, जब वालदैन अपनी औलाद के साथ अच्छा सलूक करते हैं ना, तो औलाद औलाद का भी फ़र्ज़ होता है कि वो अपने वालदैन के साथ बुढ़ापे में अच्छा सलूक करें, जैसा कि उनके वालदैन ने उनके बचपन में उनके साथ बहुत मोहब्बत भरा और अच्छा रवैया रखा था, ठीक है। वालदैन के औलाद पर हकूक़ के सिलसिले में अल्लाह ताला ने वाज़ेह हदायत दी हैं। अल्लाह ताला ने भी वालदैन के जो औलाद पर हकूक़ हैं उस सिलसिले में काफ़ी क्लियर, बहुत वाज़ेह हदायत दी हैं, ठीक है। प्यारे बच्चों, होप्स हो कि आपको वालदैन के हकूक़ बहुत अच्छे से समझ में आया होगा, ठीक है। तो प्यारे बच्चों, ये सफ़ा जो है सिक्सटी वन, इसकी आपने पढ़ाई करनी है, जो भी मैंने आपको रीडिंग करवा दी है इसकी आपने घर में पढ़ाई करनी है। अपना और अपने घर वालों का, अपने वालदैन का बहुत ख्याल रखना है। आपका बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़।